आज हम एकदम साउथ इंडियन तरीके से sambar masala बनाएँगे फ्रेंड्स, और ये मसाला मार्केट के मसाले से कहीं ज़्यादा अच्छा होगा और घर पर बनाया है तो कोई मिलावट नहीं है, एकदम शुद्ध रूप से घर पर ये मसाला आसानी से बन जाएगा। तो जब भी आप सांभर बनाएं उसमें इजीली ये मसाला बनाकर डाल सकते हैं और इसे बनाकर स्टोर कर सकते हैं काफ़ी दिनों तक। एयर टाइट किसी डब्बे में रख दीजिए और जब भी सांभर बनाएं उसमें ये मसाला डाल लीजिए, तो एकदम शुद्ध मसाला बनेगा घर पर। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गैस ऑन करके एक पैन चढ़ा देंगे और इसमें दो चम्मच डाली है मैंने चने की दाल। तो जो जो चीज़ें मैं डाल रही हूँ उसके रेशियो का आप ध्यान रखिए। एक चम्मच मैंने तुअर दाल डाली है, तो दो चम्मच चने की दाल, एक चम्मच तुअर या अरहर दाल आप बोलते हैं, और उसके बाद एक से डेढ़ चम्मच काली मिर्च डाली है। अब काली मिर्च को थोड़ा बहुत कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। और दो चम्मच डाल रही हूँ मैं उड़द की दाल। अगर धुली वाली नहीं है तो आप साबुत वाली भी डाल सकते हैं। उसके बाद दो चम्मच ही डाला है धनिया, साबुत धनिया जो होता है उसको अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा, और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा। अब डालेंगे एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच जीरा और एक ही चम्मच डालेंगे मेथी दाना। तो इस रेशियो का आप ध्यान रखिएगा, अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में मसाला बना रहे हैं तो इसी हिसाब से आप बढ़ा सकते हैं क्वांटिटी को। तो अब इसे मीडियम फ्लेम करके हम मसाले को अच्छे से रोस्ट करेंगे और जैसे ही मसाला रोस्ट होने लगेगा उसमें से खुशबू भी बहुत अच्छी आने लगेगी और कलर भी एकदम से चेंज हो जाएगा। तो इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है sambar masala बनाने में। बस जो जो चीज़ें आपने ली हैं वो अच्छे से साफ़ करके लीजिएगा, जैसे सौंफ है, जीरा है, इसमें कुछ भी कंकड़ वगैरह नहीं होना चाहिए। तो पहले एक बार देख लीजिए, उसके बाद ही आप इसमें डालिए। तो देखिएगा अब अच्छे से रोस्ट हो गया है, कलर भी चेंज हो गया है इसका। इसके बाद मैंने छः से सात साबुत लाल मिर्च डाल दी है और डाल देंगे करी लीव्स। इसको मैंने बाद में इसीलिए डाला है क्योंकि मिर्च पहले डालने से क्या है ना, थोड़ा जलने का चांस रहता है। तो करी लीव्स और मिर्च हम बाद में डाल लेंगे, ये जल्दी ही रोस्ट हो जाती हैं। अब इसको भी हम एक दो मिनट तक इसी तरीके से रोस्ट कर लेंगे और कर देंगे गैस का फ्लेम ऑफ, क्योंकि ऑलरेडी जो हमारा पैन है काफ़ी गर्म है। तो इसी में हम थोड़ा देर तक और भूनते हैं इसको, मसाले को। और आप देख सकते हैं कितना कलर इसका चेंज हो गया है और मसालों की खुशबू से पूरी किचन महक रही है। तो इसको हम इस तरीके से चला लेंगे और थोड़ा सा इसको ठंडा करेंगे हम। पैन काफ़ी गर्म है तो इसको इस तरीके से थोड़ा सा हिला लेंगे। तो हल्का ठंडा करेंगे, उसके बाद ही हम इसे मिक्सी में डालेंगे सारी चीज़ों को। तो थोड़ा सा ये ठंडा हो जाएगा तो थोड़ा हम चला कर इसे ठंडा कर लेते हैं। और इस टाइम पर मैंने गैस का फ्लेम बिल्कुल ऑफ़ कर रखा है फ्रेंड्स। और अब ये हल्का ठंडा हो चुका है तो अब हम मिक्सी के जार में इन सारी चीज़ों को डाल देंगे।
और सारी मसाले मैंने मिक्सी में डाल दिए हैं और अब इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डाल दिया है मैंने, थोड़ी सी हींग और डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक आप इसमें काला भी डाल सकते हैं, मैं सेंधा नमक का यूज़ कर रही हूँ, तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसको हम चलाकर इसका एक पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। लेकिन इसके पाउडर बनाने का एक तरीका है, ख़ास ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जब भी आप इसे पीसें रुक रुक करके मिक्सी चलाएँ तीन से चार बार, तभी ये मसाला आपका अच्छा बनकर तैयार होगा। तो देखिए कितना बढ़िया हमारा मसाला बनकर तैयार हुआ है। और ये देखिए मैं आपको हाथ से दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छा मसाला बना है और मार्केट के मसाले से बहुत ज़्यादा बेटर है। तो आप मार्केट के मसाले लाना बंद कीजिए और ये होममेड मसाला घर पर ही तैयार कीजिए। तो आज की रेसिपी कैसी लगी है फ्रेंड्स, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आई होप आपको पसंद आई होगी। तो अगर पसंद आई है वीडियो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।